तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। और दोस्तों एक अपडेट आपके लिए मैं लेकर आया हूं कि ग्रुप डी रिजल्ट। जी दोस्तों, ग्रुप डी रिजल्ट आज के समय में हरियाणा में जो एसएससी में जिन्होंने तैयारी की थी और पेपर दिया था, अच्छी तैयारी थी, उनको लगता था हमारा एग्ज़ाम क्लियर होगा। अब दोस्तों उनको इंतज़ार है कि जो रिज़ल्ट है वो कब तक आएगा। सबसे बड़ा सवाल यही है आज के टाइम में। और जो रिज़ल्ट को लेकर खबर आई है दोस्तों आज, कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है, आपको बता दूं, क्योंकि आपको पता होगा एक दो दिन पहले एचएसएससी ने ये तय किया था कि हम मीटिंग करेंगे उच्च अधिकारियों के साथ और उसमें जो ये पंद्रह सौ पद बढ़ाए गए हैं उनकी लिस्ट जारी करेंगे कि कौन से विभाग में कितने पद खाली हैं, ये वो सब मैटर जो मैंने आपको बताया था पहले भी। अब दोस्तों खबर ये आ रही है कि शायद ग्रुप सी जो भर्ती है वो पहले हो जाए, ग्रुप डी बाद में आए, <clears throat> ये सुनने में आ रहा है। अब ग्रुप सी डी की बात है, सॉरी, जहाँ तक जो ग्रुप डी का रिज़ल्ट है, जो आपकी सूची जारी करनी थी, मीटिंग होनी थी, वो अब दोस्तों उसमें समय लगेगा। लगभग मैं आपको बता दूं आज चार तारीख है, लगभग दस ग्यारह तारीख के बीच ये मीटिंग होगी। उसके बाद विभाग बांटे जाएंगे, कौन से विभाग में कितने पद खाली हैं, उसके बाद लिस्ट जारी होगी, उसमें ऐड किए जाएंगे, उसके बाद आपका रिजल्ट जारी होगा, ये सुनने में आ रहा है। और जो रिजल्ट को लेकर खबर है वो ये है कि आपका रिजल्ट है वो फरवरी के एंड और मार्च के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट आ सकता है। इसमें इतना टाइम लग सकता है जो मैंने आपको प्रोसीजर बताया है, और फिर आपका रिजल्ट आएगा। और जो डेट है एग्जैक्ट वो तो नहीं पता, लेकिन ये पता है कि फरवरी के लास्ट वीक और मार्च के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना यहाँ पर बताई जा रही है। अब ये सारा मैटर उलझ कर रह गया दोस्तों, ये ग्रुप सी की भर्ती आ गई बीच में, और चेयरमैन ने भी तरह तरह की गोली ही लगा लो आप दी हैं। हम इस हफ्ते में, इस महीने के अंदर अंदर, जो पिछली साल की मैं बात कर रहा हूँ दो हज़ार तेईस की, कि हम दिसंबर तक आपका रिजल्ट दे देंगे, ये है वो है, और जनवरी के फर्स्ट वीक तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं हो दोस्तों। उनकी मीटिंग भी कैंसिल हो गई है। मैं आपको बता दूं, जो मीटिंग होनी थी आपको पता है सभी को, मीटिंग भी कैंसिल हो गई है। तो अभी रिजल्ट की कोई संभावना यहाँ पर नहीं लग रही है। जब वो मीटिंग होगी, वो विभाग जो दो हज़ार उन्नीस की भर्ती है उसकी लिस्ट जारी होगी, तभी आपका रिजल्ट यहाँ पर मनाया जाएगा, तैयार किया जाएगा। लगभग एक महीना लगा लो आप, उसमें लगेगा। तो यानी कि आप अगर दस जनवरी को मीटिंग होती है तो ये लगा लो कि फरवरी में जाके आपका रिजल्ट का यहाँ पर प्रोसीजर बन रहा है, आने की संभावना बन रही है। और जो सभी बोल रहे हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बोल रहे हैं कि जो आपका फरवरी के फर्स्ट वीक में आएगा और फरवरी के लास्ट वीक में आएगा, जनवरी के लास्ट वीक में आएगा, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। अभी इस रिज़ल्ट में टाइम लग सकता है, मैं आपको जो सच बात है वो बताने जा रहा हूँ। इस रिज़ल्ट में टाइम लग सकता है, लगभग मार्च तक आपका ये मामला जा सकता है। आपका क्या कहना है, क्या मैं सच बोल रहा हूँ या झूठ बोल रहा हूँ? कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, सभ्य राय ज़रूर दीजिएगा। सभ्य तो सभी देते हैं, सभ्य राय ज़रूर दीजिएगा। तो ये अपडेट थी, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि कोई भी अपडेट आए मैं तुरंत आपके लिए लेकर आऊँगा। और मेरे पास टीजीटी वालों के लिए भी अपडेट है, मैं अलग से वीडियो बनाऊँगा अब उसके लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।